स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा पाँच में विषय गणित की एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका का अगला पाठ। इससे पहले पाठ हमने कर लिए हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट में आप जरूर जाकर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पाठ नंबर छः, नाम है मैं तेरा गुणनखंड गुणज तू मेरा। प्रश्न नंबर एक देखिए, चार के प्रथम पाँच गुणज लिखिए। गुणज का मतलब चार का पहाड़ा आपको प्रथम पाँच बार लिखना है, तो चार, आठ, बारह, सोलह और बीस। वह है छः के प्रथम तीन गुणज, वही छः का आप पहाड़ा लिखेंगे या छः छः जोड़कर लिख देंगे, छः, बारह और अट्ठारह, प्रथम तीन हो गए। अगला देखिए, सात, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, पैंतीस किसके गुणज हैं? देखिए किसका पहाड़ा है, सात का है, सात के गुणज हैं ये। अगला है संख्या तीन एवं चार के साझा गुणज लिखने हैं, तो ऐसी संख्या लिखनी है जिनमें तीन और चार दोनों का भाग जाता हो। तो पहले तीन के आप गुणज लिख के देखेंगे तो तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अट्ठारह, इक्कीस और चौबीस आएगा। हमें दो लिखने हैं और आप चार के लिखेंगे तो चार, आठ, बारह, सोलह, बीस और चौबीस आएगा। आप देखिए दोनों में से दोनों में कॉमन संख्या कौन कौन सी है, एक तो बारह है और एक चौबीस है, तो दो साझा गुणनखंड कौन से हो गए, बारह और चौबीस। बारह और चौबीस लिख देंगे आप हल में। अगला है दस और पंद्रह का सबसे छोटा गुणज लिखना है, तो दस का गुणज लिखेंगे दस, बीस, तीस, पंद्रह का पंद्रह और तीस, तो सबसे छोटा क्या हो गया, तीस हो गया, जो दोनों में है। अगला देखिए बारह के सभी गुणनखंड लिखिए, गुणनखंड लिखने हैं इधर, तो बारह में किस किस का भाग जाता है, एक, दो, तीन, चार, छः और बारह। अगला देखिए एक, तीन, पाँच, पंद्रह किस संख्या के संभव गुणनखंड हैं, तो देखिए पंद्रह के होंगे। अब पंद्रह को आप मल्टीप्लाई करते जाइए, मतलब पंद्रह का पाड़ा लिख दीजिए, उन सभी में एक, तीन, पाँच और पंद्रह का भाग जाएगा, तो पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ ऐसे चलते रहेंगे ये आगे तक। अगला देखिए चौबीस और तीस के साझा गुणनखंड लिखने हैं, तो चौबीस के गुणनखंड क्या हो जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, छः, चौदह और बारह और चौबीस। तीस के हो जाएंगे एक, दो, तीन, पाँच, छः, दस, पंद्रह और तीस। अब देखिए साझा गुणनखंड जो दोनों में होते हैं, तो एक दोनों में है, दो दोनों में है, तीन दोनों में है और छः दोनों में है। अगला देखिए तीस एवं पैंतालीस का सबसे बड़ा गुणनखंड लिखना है, तो तीस का गुणनखंड लिखेंगे एक, दो, तीन, पाँच, छः, दस, पंद्रह, तीस। पैंतालीस का लिखेंगे एक, तीन, पाँच, नौ, पंद्रह और पैंतालीस। साझा गुणनखंड देखिए कौन कौन से हो गए, एक, तीन और पाँच, इन एक, तीन और पंद्रह। सबसे बड़ा लिखना है हमें प्रश्न में, देखिए सबसे बड़ा साझा गुणनखंड कौन सा हो गया, देखिए पंद्रह हो गया, तो पंद्रह उत्तर हो जाएगा।
अगला आठवां प्रश्न है, संख्या बारह, चौबीस और छत्तीस का सबसे बड़ा साझा गुणनखंड। तो बारह के गुणनखंड एक, दो, तीन, चार, छः, बारह, चौबीस के एक, दो, तीन, चार, छः, आठ, बारह, चौबीस, छत्तीस के क्या हो जाएंगे एक, दो, तीन, चार, छः, नौ, बारह, अट्ठारह और छत्तीस। देखिए जो तीनों में और सबसे बड़ा है कौन सा है, बारह, तो बारह हो जाएगा उत्तर। अगला देखिए, संख्या छत्तीस का गुणनफल पेड़ कितने तरीके से बन सकता है, उनमें से तीन को नीचे बनाना है। देखिए छत्तीस है तो दो गुना अट्ठारह कर दिया, अट्ठारह को नौ और दो, नौ को क्या कर देंगे तीन और तीन। इसी प्रकार अगर आप दूसरा बनाएंगे छत्तीस लिख देंगे, क्या हो जाएगा छः गुना छः, ये क्या हो जाएगा तीन गुना दो और छः क्या हो जाएगा तीन गुना दो। इसी प्रकार से छत्तीस लिखेंगे, क्या हो जाएगा नौ गुना चार, नौ तीन गुना तीन और चार हो जाएगा दो गुना दो, तो ये तीन हो गए हैं। इस प्रकार से आपको बनाने हैं ये तीनों। अगला देखिए, सोनू के एक कमरे के फर्श की माप है पाँच मीटर बाय गुना तीन मीटर। बाजार में तीस सेंटीमीटर बाय तीस सेंटीमीटर और बीस सेंटीमीटर बाय बीस सेंटीमीटर की चौकोर टाइलें उपलब्ध हैं। अब इनमें से हमें कौन से आकार की टाइल खरीदनी चाहिए जो हमें बिना काटे बिछा सके, तो बताना है हमें। तो फर्श की माप पाँच गुना तीन मीटर है, हमें सेंटीमीटर में चेंज कर देते हैं तो पाँच सौ सेंटीमीटर गुना तीन सौ सेंटीमीटर हो जाएगा। यहाँ बीस सेंटीमीटर, पचास सेंटीमीटर और तीस सेंटीमीटर का गुणनखंड है जो हमारा दे रखा है हमें, जो हमने निकाला है मीटर से सेंटीमीटर में पाँच सौ गुना तीन सौ, तो पाँच सौ गुना और तीन सौ का गुणनखंड क्या हो जाएगा बीस, तो हमें बीस बाय बीस की चौकोर टाइलें खरीदनी चाहिए। तो ये था हमारा कक्षा पाँच में विषय गणित का पाठ नंबर छः मैं तेरा गुणनखंड और गुणज तू मेरा का पूरा सॉल्यूशन डिटेल के अंदर। इसी प्रकार हम अन्य भी करते रहेंगे। जुड़ रही चैनल से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।